हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम लोग Bartle and Sherbert book का exercise 3.4 का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि give an example of an unbounded sequence that has a convergent sub sequence. ठीक है, ऐसा एक अनबाउंडेड सीक्वेंस का एग्जांपल देने को कहता है जो जिसका कन्वर्जेंट सब सीक्वेंस है। अभी देखिए एक्स एन हम मान लेते हैं एक्स एन एक ऐसा सीक्वेंस है, किस तरीके से इसको डिफाइन किया है, 1 2 1 4 1 6 1 8। और इसको अगर ऐसे डायरेक्ट लिखे तो क्या लिखे, X n equal to 1 if n equal to odd. देखिए X one equal to 1, X three equal to 1, X four X five equal to 1, X seven equal to 1, मतलब एन अगर ऑड हुआ तो X n equal to 1 है, और एन अगर इवन हुआ तो X n equal to n है। X two equal to 2, X four equal to 4, X six equal to 6। ऐसे अगर कोई सीक्वेंस डिफाइन किया तो देखिए उसका जो sub sequence X two n minus one, मतलब ऑड ऑड प्लेसेस में जितना नंबर है सारे क्या होगा, 1 होगा, 1 1 1 1 is a constant sequence, therefore it is a convergent sub sequence. ठीक है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन भी इतना हार्ड नहीं है इसलिए नहीं किया। अभी देखिए इसके पहले क्वेश्चन के जैसा ही है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या कहता है कि एक फिबोनाची सीरीज दिया हुआ है। फिबोनाची सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट एक सीरीज है। इसको हम ऐसे डिफाइन करते हैं, F one equal to 1, F two equal to 1 और F n plus one equal to F n minus one plus F n for n greater than equal to 2, n greater than equal to 2 के लिए। मतलब एफ थ्री इक्वल टू क्या होगा, एफ वन इक्वल टू 1 है, एफ टू इक्वल टू 1 है, एफ थ्री इक्वल टू क्या होगा, एफ एन माइनस वन, मतलब एन के जगह पे अगर 2 देंगे तो एफ थ्री होगा, तो टू माइनस वन मतलब F one plus F two. ठीक है, एफ थ्री इक्वल टू, तो एफ फोर इक्वल टू क्या होगा, F three, F two plus F three, sorry F four equal to क्या होगा, टू प्लस थ्री प्लस वन, तो three minus one plus three, मतलब F two plus F three. ठीक है, इस तरीके से हम फिबोनाची सीरीज को डिफाइन करते हैं। अभी क्वेश्चन क्या कहता है, now let X n, X n दूसरा एक सीरीज है, फिबोनाची सीरीज से ही बना हुआ एक दूसरा सीरीज है। कैसे है, F n plus one by F n, X n equal to. ठीक है, given that limit of X n exist. अभी अगर मुझे कह दिया है कि limit of X n exist and limit of X n equal to L, तो अभी लिमिट ऑफ एक्स एन निकालने को कहता है। एग्जिस्ट करता है वो बोल दिया है, लेकिन क्या है लिमिट क्या है वो निकालने को कहता है। ठीक है, अभी देखिए एक्स एन इक्वल टू अगर F n plus one by F n है तो हम इसको एफ एन प्लस वन को कैसे लिख सकते हैं, F n minus one by F n, F n plus one के जगह पे F n minus one plus F n लिख सकते हैं। फिर दो, दोनों साइड में इसको हम सेपरेट कर सकते हैं, F n minus one by F n plus F n by F n तो वन हो जाएगा। तो F n minus one by F n को हम कैसे लिख सकते हैं, one by F n by F n minus one, क्योंकि एफ एन माइनस वन फिर ऊपर चला जाएगा, सेम ही है। फिर इसको देखिए F n by F n minus one को हम कैसे लिख सकते हैं, F n F n plus one by F n को हम लिख सकते हैं एक्स एन, तो एन के जगह पे एन माइनस वन देने से क्या होगा, F n by F n minus one equal to X n minus one, तो F n by F n minus one को हम क्या लिख सकते हैं, एक्स एन माइनस वन। ठीक है, मतलब क्या हुआ, x n equal to one by x n minus one. अभी देखिए एक्स एन और एक्स एन माइनस वन अगर लिमिट एग्जिस्ट करता है तो दोनों का लिमिट सेम ही होगा। क्यों? क्योंकि x n minus one x n का टेल है, ठीक है, टेल ऑफ द सीक्वेंस बोला था, और टेल्स का, टेल्स का और मेन सीक्वेंस का लिमिट अगर एग्जिस्ट करता है तो दोनों, दोनों सेम होता है, ठीक है। तो limit of x n equal to limit of x n minus one equal to L. तो एल इक्वल टू, तो दोनों साइड पे अगर लिमिट लगा देंगे तो क्या होगा, L equal to one plus one by L, ठीक है। तो क्या होगा, इसको दोनों साइड से एल से मल्टीप्लाई करने से L square equal to L plus one. तो इसको अभी फैक्टराइज, फैक्टराइज करने से सिद्धाचार्य फॉर्मूला लगा के फैक्टराइज करने से क्या होगा, minus b plus minus root over b square minus four a c, ठीक है, बाई टू ए करने से ये आया। अभी देखिए दो रूट आया, मतलब एल का वैल्यू दो आया, दो आया है, एक क्या आया one plus root five by two और दूसरा आया one minus root five by two. लेकिन देखिए one minus root five by two जो होगा वो लेस देन जीरो होगा, ठीक है, क्योंकि रूट फाइव का वैल्यू वन से बड़ा है, तो ये लेस देन जीरो है और ये ग्रेटर देन जीरो है। लेकिन एफ एन हमेशा ग्रेटर देन जीरो है, f n for all n greater than, for all n belongs to N, f n is greater than zero, तो एक्स एन भी ग्रेटर देन जीरो होगा, और अगर x n greater than zero हुआ तो उसका लिमिट भी हमेशा जीरो ग्रेटर देन जीरो होगा, इसलिए ये लिमिट नहीं हो सकता है, ये लिमिट होगा, मतलब L equal to one plus root five by two, यही निकालने को बोला था, एल का वैल्यू निकालने को बोला था। अभी चलिए देखते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में कहता है show the given sequence is divergent, ठीक है। ए नंबर बी नंबर किया हूँ मैं, ए नंबर भी बिल्कुल इसी तरीके से, बी नंबर थोड़ा हार्ड था इसलिए बी नंबर करके दिया हूँ, ठीक है। देखिए ये एक सीक्वेंस दिया हुआ है x n equal to sine of n pi by four, ठीक है। इस ये डाइवर्जेंट है, ये शो करने को कहता है। कैसे शो करेंगे, मान लिया कि इसका एक सब सीक्वेंस में जेड एन, जेड एन कैसे डिफाइन किया, एक्स ऑफ फोर एन, मतलब एक्स का हमेशा जो फोर्थ फोर्थ नंबर टर्म आएगा, मतलब फोर्थ नंबर टर्म, फिर फोर का मल्टीपल वाला दो टर्म आएगा, मतलब fourth number term, eight number term, twelve number term, वो सब टर्म्स लेंगे मैं हम। तो एन के जगह पे फोर एन अगर बिठा दिया तो इधर भी एन के जगह पे फोर एन होगा, sine of four n pi by four, ठीक है। फिर फोर फोर कैंसिल हो गया, sine of n pi equal to zero, मतलब जेड एन हमेशा जीरो है तो उसका लिमिट भी जीरो ही होगा। और डब्ल्यू एन दूसरा सब सीक्वेंस में कंसिडर किया कि एट एन प्लस वन, मतलब एट एन के जगह पे वन बिठाने से जैसे कि नाइन टर्म, ठीक है, सेवनटीन टर्म, ऐसे वाला टर्म लेंगे, एट एन प्लस वन वाला टर्म जो है एक्स का वो सब लेंगे। तो एन के जगह पे एट एन प्लस वन बिठाने से क्या होगा, sine of eight n plus one pi by four. अभी देखिए इसको सेपरेट करने से two n pi plus pi by four, ठीक है, तो two n plus pi pi by four क्या होगा, sine of pi by four equal to one by root two for all n. तो डब्ल्यू एन का लिमिट क्या है one by root two, Z n का लिमिट क्या है जीरो, लेकिन डब्ल्यू एन और जेड एन दोनों ही किसका सब सीक्वेंस है, एक्स एन का, ठीक है। तो एक डाइवर्जेंट क्राइटेरिया हमने पढ़ा था, अब अगर पिछले वीडियोस देखे होंगे तो उसमें हमने एक डाइवर्जेंस क्राइटेरिया पढ़ा था। उसमें क्या कहता है कि अगर कोई भी एक सीक्वेंस का दो सब सीक्वेंस ऐसा हमें मिलता है कि उन दोनों का लिमिट सेम नहीं है, दोनों एक ही सीक्वेंस का सब सीक्वेंस है लेकिन दोनों का लिमिट सेम नहीं है, तो वो सीक्वेंस डाइवर्जेंट है। ओरिजिनल जो सीक्वेंस है वो डाइवर्जेंट है। तो जेड एन और W N being the subsequence of X N by divergence criteria X N divergence, ठीक है। चलिए देखते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, क्या कहता है। फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, let X N and Y N be two sequences and Z N be defined by Z X N और वाई एन दो सीक्वेंस है और जेड एन तीसरा सीक्वेंस है जिसको हम एक्स एन और वाई एन के टर्म में डिफाइन किया। कैसे देखिए, Z one equal to X one, Z two equal to Y one, ठीक है। इसी तरीके से Z three equal to X two, Z four equal to Y two, ठीक है। ऐसे करके करके Z two N minus one equal to X N, Z two N equal to Y N, ठीक है। इसी तरीके से हम डिफाइन किया। अभी शो क्या करने को कहता है, show Z N is convergent if and only if both X N and Y N convergent and limit of X N equal to limit of Y N. If and only if है ये, देखिए स्टेटमेंट जो है वो इफ एंड ओनली इफ है, मतलब दोनों साइड से प्रूव करना पड़ेगा। पहले क्या कहता है, अगर जेड एन कन्वर्जेंट है तो एक्स एन और वाई एन दोनों कन्वर्जेंट होगा और दोनों का लिमिट इक्वल होगा। और दूसरी तरफ से क्या कहता है, अगर एक्स एन और वाई एन दोनों कन्वर्जेंट है और दोनों का लिमिट अगर इक्वल है तो जेड एन कन्वर्जेंट होगा, ठीक है। देखिए कैसे प्रूव करते हैं। Now Z of two N minus one equal to X N and Z of two N equal to Y N, ठीक है। तो Z of two N minus one equal to X N और Z of two N equal to अगर वाई एन है, now if Z N is convergent, Z N क्या है, एक मेन सीक्वेंस है, अगर वो कन्वर्जेंट हुआ तो Z N two N minus one and Z N two N, Z of two N being the subsequence of Z N. अभी देखिए जेड एन अगर कन्वर्जेंट हुआ तो Z of two N minus one और जेड ऑफ टू एन दोनों तो सबसीक्वेंस है जेड एन का, वो भी कन्वर्ज होना पड़ेगा बाय कन्वर्जेंट थ्योरम, ठीक है। सॉरी कन्वर्जेंट थ्योरम नहीं, ये कोई भी सीक्वेंस का सबसीक्वेंस, ये एक नॉर्मल थ्योरम था कि कोई भी सीक्वेंस का सबसीक्वेंस हमेशा उस लिमिट का ही जो लिमिट, उस सीक्वेंस का जो लिमिट है उसी पे कन्वर्ज करता है, ठीक है। तो ये Z N, Z two N minus one और Z N, Z two N, जब जेड एन का सबसीक्वेंस है तो दोनों उसके लिमिट पे ही कन्वर्ज करेगा, मतलब Z limit of Z N equal to limit of Z N minus one equal to limit of Z two N. और देखिए limit Z two N equal to क्या है, Z two N equal to Y N था, ठीक है, Z two N equal to Y N और Z two N minus one equal to X N, तो limit of Z two N minus one equal to क्या होगा, लिमिट ऑफ एक्स एन और limit of Z two N equal to limit of Y N, मतलब limit of X N equal to limit of Y N, ठीक है। तो प्रूफ हो गया फॉरवर्ड डायरेक्शन से। अभी बैकवर्ड डायरेक्शन से प्रूव करेंगे। कॉन्वर्सली सपोज अभी मैं हम मान लेते हैं कि limit of X N equal to limit of Y N which is equal to L, ठीक है। तो शो क्या करना है कि Z N is convergent, Z N convergent show करना है। अभी अभी देखिए क्या करते हैं, let epsilon greater than zero as limit X N equal to L, limit X N equal to L बोल दिया है, तो हम मान लिया कि एप्सिलॉन इज एक कोई भी एक एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो हम ले लिया और limit of X N equal to L तो दिया ही हुआ ही है। तो क्या होगा, ये as limit of X N equal to L जब है तो डेफिनेशन फॉलो करना पड़ेगा लिमिट का। लिमिट का डेफिनेशन क्या कहता है, there exist N X belongs to N, मतलब कोई भी एक नेचुरल नंबर मुझे मिलेगा। डेफिनेशन में हम लिखते थे there exist K belongs to N, अभी हम लिखते हैं एक्स के रेस्पेक्ट में, इसलिए N x belongs to N such that for all n greater than equal to n x, n x से बड़ा जितना भी एन है उनके लिए mod of x n minus L is less than epsilon, ठीक है, उनके लिए mod of x n minus L is less than epsilon. उसी तरीके से जब limit of y n is equal to L, limit of y n converge कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है, तो क्या होगा, देयर एग्जिस्ट एन वाई, एक एन एक्स लिखा था, इसमें एन वाई लिख रहा हूँ क्योंकि एक्स के रेस्पेक्ट में और वाई के रेस्पेक्ट में, इसलिए आप के वन के टू भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। K N Y belongs to N such that for all n greater than equal to n y mod of y n minus L is less than epsilon, ठीक है। अभी देखिए now let n equal to maximum of n x and y n, ये जो दो नंबर मैं लिया, मिला मुझे एन एक्स और एन वाई, मैं मान लिया कि एन इक्वल टू ये दोनों में से जो मैक्सिमम है वो है, ठीक है। अभी देखिए we get for all n greater than equal to n, अभी एन अगर greater than equal to n है और एन ये दोनों का मैक्सिमम है, मतलब n greater than equal to n y भी हुआ, n greater than equal to n x भी हुआ, क्योंकि जो मैक्सिमम है वही मैं लिया, ठीक है। मैक्सिमम से बड़ा है तो मतलब छोटा जो है उससे भी बड़ा ही होगा। तो for all n greater than equal to n, x n minus L is epsilon less than epsilon भी होगा और वाई एन माइनस एल भी लेस देन एप्सिलॉन होगा, ठीक है, क्योंकि ये for all n greater than equal to n मतलब n greater than equal to n y भी होगा, n greater than equal to n x भी होगा। अभी देखिए तो एक्स एन की जगह पे क्या था, z of two n minus one is less than L is less than epsilon, z of two n minus one minus L is less than epsilon, और वाई एन की जगह पे क्या था, z of two n minus L is less than epsilon. अभी देखिए जेड ऑफ टू एन भी माइनस एल भी अगर लेस देन एप्सिलॉन हुआ और z of two n minus one भी अगर लेस देन एप्सिलॉन हुआ, मतलब जेड का जेड ऑफ एन मतलब n for all n greater than equal to n, z of n is less than epsilon, ठीक है। मतलब ये बड़ा एन से बड़ा वाला जितना भी एन है, ठीक है, सारे एन के लिए z of n minus L is less than epsilon, क्योंकि z of two n minus one भी लेस देन एप्सिलॉन है, z of z of two n minus one minus L भी लेस देन एप्सिलॉन है और z of two n minus L भी लेस देन एप्सिलॉन है, मतलब z of n minus L is less than epsilon, मतलब क्या हुआ, limit of z n equal to L, ठीक है। तो दोनों साइड से प्रूफ हो गया। चलिए आज के लिए इतना ही, हम अगले video में इस एक्सरसाइज का जो बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देखेंगे, ठीक है। Thank you.